Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics उसमें एक ही पहली बरसा में ही पानी चुने लगा अंदर पानी भर गया था इस पर ध्यान देना चाहे है राम मंदिर, भव्वे राम मंदिर, याद है तस्वीरे चुनाव से ठीक पहले देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने राम लल्ला की प्रान पतिष्टा की, राम मंदिर की तस्वीरों से पूरा इंटनेट भर गया सुन्दर और विकास की बात गही जाने लगी लेकिन बिना मौनसुन की एक बारिश ने सब को छील लिया ये हम नहीं कह रहे, बलकि इसकी सच्चाई राम मंदिर के मुख्य पुजारी सतींदर दास बता रही है कह रही है कि पहली बारिश में मंदिर की छच चूने लगी है मंदिर बन गये हैं जहां राम लला विराजमान है और जो आगे भी जगह बनी है उसमें एक ही पहली बरसा में ही पानी चूने लगा अंदर पानी भर गया था इस पर ध्यान देना चाहिए कि जो बना है उसमें कौन से कमी रह गई है जिसके कारण से पानी चूई रहा है जो बना है उस पर भी ध्यान देना चाहिए और ये बहुत जरूरी है पानी निकलने का जगए नहीं है और पानी उपर से चूता भी है ये समेश्या जो है इसका समाधान पहले है आजे कल में सोच करके उसको निशित करने है ना सिर्फ राम मंदिर बल्कि आयोध्या के रामपत का भी यही हाल है एकी बारिश में सडकों पर बड़े बड़े गटे हो गए स्री राम मंदिर में जब प्रानपतिष्ठा कारकरम हो रहा था उसके ठीक पहले सडक का निमाड़ा गए था और यह रामपत पर जगाजगां गटे बन गए है और जगाजगां सडके जो हैं बैड़ गई हैं आनन फानन में प्रसासन ने इस तरह करके गट्टियां डाल दी हैं और इसको पूरी तरह से यह दिखाने की कोशिश की है कि नहीं गड़े अब नहीं रहे गए लेकिन यह जमीन अगर आप देखते तो यह पूरी की पूरी के हाँ पर बड़े बड़े गड़े खुद गए थे और जगां जगां इस पूरे रोड पे आपको गड़े दिख हाई दिंगी जो आज सवेरे ही भरी गई है यानि साफ तोर पे कहीं ने कहीं प्रानपतिष्ठा कारकम के पहले या तो जल्दवाजी कहें या फिर गुडवत्ता का भाव लेकिन पहली ही बरसात में जब छिटपुठी बारिश आई है तो सड़कों का यह हाल चिंता पैदा करने वाला है बनबीर सिंग आयोध्या यूपी तक पहले लोग सब चुना में आयोध्या में बीजेपी की हार उसके बाद पहली ही बारिश भेता विकास इसकी चचाब बहुत तेज है ब्यूरो रिपोर्ट यूपी तक